Richa Rajput, Nathuram Godse और jinna आप जैसी युवा पीढ़ी को, आप जैसे परिवारों को, uttar Pradesh के लोगों को क्या देंगे दोनों लोग?
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मीना जी, डॉक्टर मीना जी, मुझे इस बैठक में शामिल करने के लिए। देखिए, पहली चीज तो ये है कि जब हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी हिंदुत्व की बात करते हैं तो हिंदुत्व भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई नया दाव जैसा शब्द नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा ही हिंदुत्व की विचारधारा है। यदि वो ये कहते हैं कि नहीं yogi adityanath जी हिंदुत्व की बात करते हैं तो उसी हिंदुत्व में सारी जातियां आती हैं। हमारे यहाँ सामान्य जाति का भी आदमी हिंदुत्व की भावना पे भरोसा रखता है, पिछड़ी जाति का भी, दलित जाति का भी और अल्पसंख्यक जाति का भी, जो केवल मुस्लिम नहीं होता है। अल्पसंख्यक में और भी बहुत सारे वर्ग आते हैं जिसका शायद Congress और सपा को कोई भी मतलब नहीं है जिस वर्ग से।
डॉक्टर ऋचा राजपूत, डॉक्टर ऋचा राजपूत, jinna, jinna की याद क्यों दिलाई जा रही है?
जी jinna की याद इसलिए दिला रहे हैं क्योंकि ये लोग अभी भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में jinna की फोटो की वकालत करते हैं। jinna इनके दिल और जहन में बसा है, जो हमारे दिल और दिमाग में रहेगा हमें उसी की तो याद बार बार आएगी। इसलिए ये लोगों को jinna शब्द सुनते ही ऐसा बुरा लगने लगता है। क्या मैंने गलत बोला? जो पाकिस्तान के स्थापक रहे हैं उनकी वकालत जब ये लोग करेंगे तो हम तो बोलेंगे ना कि इनके में।
Doctor Richa Rajput, doctor Richa Rajput, Uttar Pradesh के दूसरी बार के मुख्यमंत्री, uttar Pradesh की जनता के मुद्दों पर बात करें, बजाय के इतिहास के उन पन्नों को उखाड़े जिनकी जरूरत है नहीं।
जी आ, मीना जी, किस जरूरत की बात आप करती है? क्या हिंदुत्व को छोड़कर, अपना धर्म छोड़ के दूसरी बातें करी जाएंगी? मैं ये नहीं कह रही कि दूसरे मुद्दे महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आप क्या चाहती हैं? जब मजहबी ध्रुवीकरण किया जाता है तब ये विपक्ष को क्यों बुरा नहीं लगता? एक दो देखिए, मैं एक घटना से आपको उदाहरण देती हूँ। अभी दो जगह बलात्कार की एक बड़ी विभत्स घटनाएं हुई, एक अयोध्या में हुई, एक कन्नौज में हुई। ऐसा क्या प्रेम था आपको मोहित खान से जिसकी जिसका नाम के आगे खान लगा है तो आपने उसको नगर अध्यक्ष रहने दिया? और ऐसी क्या दिक्कत थी आपको नवाब यादव जी से जिसके नाम पे आपने पल्ला झाड़ लिया? और एक और उदाहरण देना चाहती हूँ, जिस समय भारतीय जनता पार्टी ने, बाबू कल्याण सिंह ने मुख्यमंत्री की कुर्सी को लात मारी तो उसकी वजह हिंदुत्व थी, और वहीं दूसरी तरफ विपक्ष ने क्या किया, राम भक्तों पे गोली चलवा दी। तो ये तो संभव नहीं है कि जिस कुल में, जिस गोत्र में और जिस धर्म में हम पैदा हुए हैं उस पे कोई अगर उंगली उठाएगा, उस पे गोली चलवाई जाएंगी तो हम बोलेंगे नहीं। आप ये बताइए, छप्पन छप्पन इस्लामिक कंट्रियां हैं, आप क्या भारत को इस्लामिक कंट्री बनाना चाहते हो? चलिए, जहाँ पे आपकी सरकार है, मैं आपको बहुत सारी ऐसी जगह बता दूंगी जहां पर शुक्रवार की छुट्टी होती है, मतलब वहां संडे सैटरडे की छुट्टी नहीं होती है। तो शुक्रवार क्या हमारे लिए होता है? आप कहते हो कि भारत तो बड़ा मेजोरिटी वाली कंट्री है, Hindutva वाली कंट्री है।
Doctor Richa Rajput, doctor Richa Rajput.
जी।